दोस्तों DSSSB यानी कि Delhi subordinate service selection board की ओर से 10/11/2023 को एक एडवर्टाइजमेंट निकाली गई है। एडवर्टाइजमेंट का नंबर यहाँ पर आप देख सकते हो। तो इस एडवर्टाइजमेंट में DSSSB की ओर से कई सारी वैकेंसी को निकाला गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 21/11/2023 से ऑनलाइन मोड से एप्लीकेशन फॉर्म जो है सबमिट होना स्टार्ट हो चुके हैं और 20/12/2023 तक अभी भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो। नीचे यहाँ पर पोस्टों की डिटेल बताई गई है, जैसे कि सबसे पहले नंबर पर फार्मासिस्ट की वैकेंसी है और आगे डिपार्टमेंट दिया गया है। टोटल कितनी पोस्टें हैं? 42 पोस्टें हैं फार्मासिस्ट की। इस तरीके से टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्टें हैं, जूनियर रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन की वैकेंसी है, technical assistant group 4 in PCR hepatitis में भी यहाँ पर ये भी पोस्टें निकल कर आई हैं। F and F H and F W इसका डिपार्टमेंट रहने वाला है और टोटल यहाँ पर एक ही वैकेंसी है। सब स्टेशन अटेंडेंट की भी यहाँ पर पोस्ट है, असिस्टेंट इलेक्ट्रिक फिटर की पोस्ट है, ड्राफ्टमैन की पोस्ट है, scientific assistant nurse grade A की भी वैकेंसी है, जीरोक्स ऑपरेटर की यहाँ पर पोस्टें हैं, जूनियर लाइब्रेरियन की पोस्टें हैं, बुक बाइंडर की वैकेंसी है, लाइब्रेरी अटेंडेंट की पोस्टें हैं, nurse grade A की वैकेंसी है, स्पेशल एजुकेशन टीचर की यहाँ पर वैकेंसी है। तो इस तरीके से कई सारी वैकेंसी है। अगर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो 863 यानी आठ सौ तिरसठ यहाँ पर टोटल वैकेंसी जो है वो DSSSB की ओर से निकल कर आई हैं। तो अगर आप किसी भी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, यहाँ पर आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो फिट बैठती है, तो दोस्तों आपको ऑनलाइन मोड से ही अप्लाई करना पड़ेगा। और इसके लिए यहाँ पर देखिए DSSSB online dot N I C dot in यहाँ पर डी ट्रिपल एस की ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी पर जाकर आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना पड़ेगा। इसके अलावा दोस्तों पोस्टों के रिगार्डिंग में किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करते रहना पड़ेगा किसी भी फर्दर अपडेट के लिए। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करें दोस्तों तो हर एक पोस्ट के आगे क्वालिफिकेशन बताई गई है कि क्या कुछ क्वालिफिकेशन आपसे चाहिए इनको। देखिए जैसे कि फार्मासिस्ट होम्योपैथी की पोस्ट की अगर हम बात करें जिसका डिपार्टमेंट जो है वो आयुष रहने वाला है। यहाँ पर देख लीजिए टोटल 43 पोस्टें हैं जो यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो है बांटी गई हैं। और नीचे देख लीजिए दोस्तों फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए आपने ten plus two science subject से किया होना चाहिए और आपके पास diploma होम्योपैथी फार्मेसी का होना चाहिए जिसका दो साल से कम का आपके पास diploma नहीं होना चाहिए, तभी जाकर आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे।
दोस्तों अगर होम्योपैथी के पोस्ट के लिए आप सेलेक्ट हो जाएंगे तो आपकी सैलरी उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से स्टार्ट हो जाएगी और बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक आपकी सैलरी जा सकती है। प्लस ग्रेड पे आपको अट्ठाईस सौ रुपये का यहाँ पर मिलने वाला है। दोस्तों होम्योपैथी की पोस्ट के लिए आपकी जो एज है वो 18 साल मिनिमम होनी चाहिए, 27 साल ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको एज में फर्दर यहाँ पर रिलैक्सेशन यानी कि छूट देखने को मिल जाती है। इसी तरीके से आप नेक्स्ट पोस्ट के लिए चेक कर सकते हैं। इस तरीके से हम डायरेक्ट थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके मैं आपको किसी और पोस्ट के लिए बता देता हूँ। जैसे कि दोस्तों सब स्टेशन अटेंडेंट की पोस्ट की हम बात करें, जिसका department Delhi Transco limited department रहने वाला है। 90 पोस्टें टोटल यहाँ पर सब स्टेशन अटेंडेंट की निकाली गई है, जो यहाँ पर कैटेगरी वाइज बांटी गई हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपने 10th किया होना चाहिए विद साइंस, विद साइंस आपने 10th किया होना चाहिए और आईटीआई आपने इलेक्ट्रिशियन ट्रेड में किया होना चाहिए और इलेक्ट्रिशियन ट्रेड में ही दोस्तों आपके पास 1 ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। तो ये आपसे क्वालिफिकेशन इन्होंने मांगी है इस पोस्ट के लिए। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो अगर आप यहाँ पर सेलेक्ट होते हैं इस पोस्ट के लिए तो उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से आपकी सैलरी स्टार्ट हो जाएगी, बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक आपकी सैलरी जा सकती है। प्लस आपको अट्ठाईस सौ रुपये का ग्रेड पे भी यहाँ पर दिया जाएगा। एज में अट्ठाईस सत्ताईस साल से आपकी ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए, एज में आपको रिलैक्सेशन भी देखने को मिल जाएगा। इसी तरीके से हर एक पोस्ट के लिए आपको चेक करना है, जैसे असिस्टेंट इलेक्ट्रिक फिटर की पोस्ट के लिए आप चेक कर सकते हैं। इस तरीके से हम नेक्स्ट अब नर्स की पोस्ट के लिए देखेंगे, ठीक है, क्योंकि अगर सभी पोस्टों के लिए हम चेक करते रहेंगे तो ये बहुत ही लंबा हो जाएगा, क्योंकि काफ़ी सारी पोस्टें इनकी ओर से निकल कर आई हैं। तो इसलिए हम, अ, कुछ पोस्टों के लिए देख लेते हैं। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करते हैं इसके लिए। nurse grade a की जो वैकेंसी है उसके लिए हम देखेंगे कि क्या कुछ क्वालिफिकेशन रखी गई है। देख सकते हो दोस्तों nurse grade a की पोस्ट यहाँ पर निकल कर आई है, जिसका department new Delhi municipal council जो है ये आपका डिपार्टमेंट रहने वाला है। टोटल 90 पोस्ट जो है nurse grade a की निकाली गई है, जो यहाँ पर कैटेगरी वाइज बांटी गई है। जैसे कि दोस्तों अनरिजर्व के लिए 37 रखी गई है, ओबीसी के लिए 26, एससी के लिए 11, एसटी के लिए 6 और ईडब्ल्यूएस के लिए 10 वैकेंसी यहाँ पर रखी गई हैं।
और क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें nurse grade A की पोस्ट के लिए तो 10th आपने किया होना चाहिए, diploma आपने किया होना चाहिए जनरल नर्सिंग का किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, और कैंडिडेट मस्ट बी रजिस्टर्ड, यानी रजिस्टर्ड होना चाहिए कैंडिडेट कहाँ पर, with recognise nurses registration council में रजिस्टर्ड होना चाहिए। दोस्तों अगर nurse grade A की पोस्ट के लिए आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आपकी सैलरी चौतालीस हज़ार नौ सौ रुपये से स्टार्ट हो जाएगी, एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये तक आपकी सैलरी जा सकती है। प्लस ग्रेड पे आपको छत्तालीस सौ रुपये का मिलने वाला है। यहाँ पर एज की अगर हम बात करें तो अठारह साल मिनिमम एज आपकी होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा बत्तीस साल तक अगर आपकी एज है तो आप यहाँ पर दोस्तों अप्लाई कर सकेंगे। एज में रिलैक्सेशन देखने को मिल जाता है अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। इस तरीके से हर एक पोस्ट के लिए आप चेक करेंगे दोस्तों, और जिस भी पोस्ट के लिए आपकी क्वालिफिकेशन जो है वो फिट बैठती है उस पोस्ट के लिए आप ऑनलाइन मोड से अप्लाई कर देंगे। तो अभी भी आपके पास टाइम है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं किसी पोस्ट के लिए तो अप्लाई कर सकते हैं। फ़ीस की अगर हम बात करें तो फ़ीस यहाँ पर जो है वो हंड्रेड रुपीज़ आपसे चार्ज किए जाएंगे। देख सकते हो यहाँ पर सौ रुपये फ़ीस रखी गई है और ये आपको ऑनलाइन मोड से ही पे करनी पड़ेगी। इसके अलावा अगर वोमेन कैंडिडेट्स के लिए और जो एस सी एस टी में आते हैं, पी डब्ल्यू डी में आते हैं और एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए यहाँ पर किसी भी तरह की फ़ीस उनको नहीं पे करनी है। वो फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ पर जो फॉर्म है वो आ, मतलब एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो भर सकते हैं, ठीक है। अब नीचे यहाँ पर बताया गया है कि एग्जामिनेशन की स्कीम किस तरीके से रहेगी। तो ये टायर फर्स्ट और टायर सेकंड एग्ज़ाम आपसे लिया जाएगा। फर्स्ट टायर में आपको जनरल से पूछे जाएंगे क्वेश्चन, जैसे देखिए general awareness, general intelligence and reasoning ability, arithmetic and numerical ability, test of Hindi language and comprehension, test of English language and comprehension, ठीक है। तो यहाँ पर ये सिलेबस भी साथ ही साथ इन्होंने अटैच किया है। और जो टायर वन रहेगा इसमें दो घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा, 200 एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 200 नंबर के ये रहेंगे दोस्तों। इस तरीके से जो टायर सेकंड रहेगा इसमें टेक्निकल एरिया से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, यानी जो आपका प्रॉपर जो आपका डिसिप्लिन होंगे, जो आपका सब्जेक्ट होगा, तो उसी सब्जेक्ट वाइज ही आपको ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। दो घंटे का टाइम दिया जाएगा, 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 200 मार्क्स के रहेंगे। It means दोस्तों एक क्वेश्चन जो है एक नंबर का यहाँ पर रहने वाला है। तो सिलेबस साथ ही साथ यहाँ पर दिया गया है, तो आप सिलेबस को भी यहाँ पर चेक करना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं।
थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके कुछ और इम्पोर्टेंट देते देख लेते हैं, अगर कुछ और इम्पोर्टेंट होगा। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया एज में आपको रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा, तो वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। जैसे एससी और एसटी वालों को S C S T for group B और ग्रुप सी के लिए पाँच साल का रिलैक्सेशन है एज में। OBC for group B and group C तीन साल का रिलैक्सेशन है एज में। PWD for group B and group C के लिए दस साल का रिलैक्सेशन है। तो इस तरीके से यहाँ पर एज में आपको रिलैक्सेशन जो है वो देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल होकर कुछ और इम्पोर्टेंट देख लेते हैं, हमसे कुछ इम्पोर्टेंट छूटना नहीं चाहिए। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि आपको ये सारी चीज़ें जो हैं क्लियर हो चुकी होंगी। So thank you very much.